बना दिया है और इस तरीके से भारत को धीरे धीरे घेरने की कोशिश करी। अब मालदीव में कर दिया है, श्रीलंका में हनुमान टोटा पोर्ट, ये सब ड्रामा China करता चला रहा। भारत ने बोला ठीक है बेटा, अगर तुम ये गेम खेल सकते हो तो ये गेम तुमसे बेहतर हम खेल सकते हैं। ये ताइवान है, बिल्कुल दन में जैसे कि छुरी लगा रखी हो ये ताइवान है, यहाँ पे ऐसा ताइवान, ये खड़ा हुआ ताइवान इतने बड़े China से आंखों में आंखें डाल के पंगा ले रहा है China से, ठीक है ना। जापान अपनी ताकतें बढ़ा रहा है और जापान में एक बहुत स्ट्रांग एक कॉन्स्टिट्यूंसी है जो कहती है कि Japan should have nuclear weapons. I am west, क्योंकि मैं पढ़ता रहता हूं और मुझे पता है कि एटलीस्ट मुझे लगता है, मुझे बी रॉन्ग, बट मुझे I am not wrong, पढ़ता हूं इसके बारे में, मैं रोज पढ़ता हूं। For me geopolitics is not कि यार एक खबर आई है, मैं उसको एज अ स्टूडेंट रोज पढ़ता हूं, तीन चार घंटे डेली। और मैं कहूँ कि चीन वाला एरिया भी आएगा, पीओके भी आएगा, शक्सगाम वैली जो आप बोल रहे हैं, जो पाकिस्तान ने चीन को, everything will come back to India. जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, मेजर की पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत है और इस पाठशाला में मेजर स्टूडेंट है, टीचर नहीं है, एक सिंसियर स्टूडेंट है। दोस्तों, सत्रह सौ उनतीस की बात है, सत्रह सौ उनतीस यानी कि लगभग तीन सौ साल पहले भारत से, खासतौर से बिहार और ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, बिहार और ईस्टर्न उत्तर प्रदेश से लोग गए। इन्होंने पूरा सेंट्रल इंडिया क्रॉस करा, वेस्टर्न इंडिया, और यहां से जहाज पकड़ के ये लोग गए, नीचे आए और पहुंचे इस टापू पर। यहां पे इनको ले जाया गया था। ये थे बंधुआ मजदूर। आज की तारीख में इस द्वीप में, जो कि अफ्रीका का एक अहम हिस्सा है, इस द्वीप में दोस्तों सत्तर प्रतिशत से ज्यादा लोग भारतीय मूल के हैं। यहां पे भाषा बोली जाती है क्रियोल, जिसमें एक फ्रेंच टच भी होता है। यहां पे फ्रेंच बोली जाती है, लेकिन सबसे ज्यादा बोलने वाली भाषा यहां पे जो है वो पाई जाती है भोजपुरी। यहां का सबसे बड़ा पर्व है वो छठ है, और यहां पे आज की तारीख में भी होली को फगुआ बोला जाता है। रउआ बुझत बानी नो, चलिए समझ गए ना, गुड। अब दोस्तों स्टोरी ये है कि मोदी जी पहुंचते हैं Mauritius. मैं बात Mauritius की कर रहा हूं। मोदी जी पहुंचते हैं Mauritius और Mauritius में ढेर सारी चीजों को इनॉग्रेट करते हैं। एक बड़ी सी हवाई पट्टी, फिर बात करते हैं जॉइंट ट्रेनिंग की, फिर बात करते हैं एनर्जी कंसर्न्स की, फिर मोदी जी मुआहदे साइन करते हैं, डील साइन करते हैं कई सारी चीजों की कि साहब हम आपके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे। यहां पे बात हो रही है एक Naval Base की, यानी कि भारतीय नौसेना का बेस, और कई सारी ऐसी चीजों के बारे में मोदी जी बात करते हैं। इलीगल फिशिंग को रोकना, इलीगल स्मगलिंग को रोकना, ड्रग ट्रेड को रोकना, और जो भी यहां के सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं इसके ऊपर नजर रखना, इन सब के ऊपर मोदी जी की बात हुई है। और दोस्तों वहां के प्रधानमंत्री जो PM jugnauth हैं, उनसे प्रधानमंत्री की बातचीत होती है। अच्छा, भारत ऐसा क्यों कर रहा है Mauritius में? भारत के बहुत पुराने रिश्ते हैं। 1968 में यह आजाद हुआ था देश, लेकिन भारत ने 1948 से ही इसके साथ डिप्लोमेटिक रिश्ते अपने कायम कर लिए थे। ये डच की कॉलोनी रहा है, ये ब्रिटिश की कॉलोनी रहा है Mauritius, और यहाँ पे जो लोग हैं इनको ये यूरोपियंस ले गए थे पकड़ पकड़ के बंधुआ मजदूर बनाने के लिए। अब यहाँ के जो लोग हैं उनके दिल में भारत, रवि किशन और ये सब बहुत बड़े फिल्म स्टार है Mauritius में भाई, दे एसेंशियली फ्रॉम बिहार ना मोस्टली, तो इनके यहाँ वो जो भी भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के हैं तो बहुत बड़े सुपरस्टार हैं वहाँ पे, और लोग मानते हैं। और बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, बड़ा प्यारा, बहुत सुंदर देश है Mauritius. आप लोग जाइएगा, जिन लोगों का मालदीव्स का अगर फतूर उतर गया हो तो go to Mauritius, it's an amazing country, it's far far better than Maldives, far far better than Maldives. अब दोस्तों हम बात करते हैं कि भारत अगर यहां पे Naval Base बना रहा है Mauritius में तो आखिर क्यों बना रहा है, उसका कारण क्या है। और दोस्तों भारत के एक और बेस के बारे में मैं आपको बताऊंगा। अब सबसे पहले आते हैं, यहां पे आपको पता है कि ये मालदीव्स है, मालदीव्स के साथ खटपट चल रही है, कुछ समय और चलेगी फिर ये मामला शांत हो जाएगा। ये जो मालदीव्स का खटपट है ना, ये एक दो साल से ज्यादा की बात नहीं, ये निपटने वाला है मामला। आज का दिन आप नोट कर लीजिए कि मेजर ने बात बताई थी, भविष्यवाणी कर रहा हूं आज, ठीक है। ये मामला निपट जाएगा और मालदीव्स दोबारा वही झपियां पालो टाइप में आ जाएगा मालदीव्स। अब देखिए भारत ने यहां पे अपने आइलैंड जो हैं, जहां पे मैंने अभी ये स्टिक रखी है, पॉइंटर रखा है दोस्तों, यहां पे भारत एक Naval Base ऑलमोस्ट आप लगा लीजिए कि भारत बना चुका है। वहां पे शिप्स आ रहे हैं, डॉक कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर की तेजी से वहां पे आ, आ, लोग बना रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर, इंडियन कंपनीज वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर बना रही है, Indian Navy का एक बेस है। भारत इस तरफ भी बेसेस अपने बना रहा है, ये अंडमान आइलैंड है, ये भी भारत का इलाका है। और इस मैप में तो खैर अंडमान आइलैंड एक ऐसा टापू बड़ा सा दिखाया गया, लेकिन अंडमान आइलैंड्स में कई सारे टापू हैं दोस्तों, और ये बिल्कुल जिस तरीके से छितराया हुआ ना, फैला हुआ, मालदीव भी वैसा ही, अंडमान भी वैसा है, लक्षद्वीप भी वैसा है, सारे ऐसे ही हैं ये। तो ये जो अगर आप अंडमान को देखेंगे ना यहां से, ये एक्चुअली यहां तक आता है, अलग अलग आइलैंड्स। मेन आइलैंड यहीं पे है इसका, मेन आइलैंड जो है पोर्ट ब्लेयर वगैरह, ऑल this is here, लेकिन ये फैल के यहां पे आता है। और जो भारत का आखिरी टापू है, जो भारत का आखिरी टापू है और इंडोनेशिया का आखिरी टापू है, उसमें 200 से लेकर 250 किलोमीटर से ज्यादा का फर्क नहीं है दोस्तों। इनफैक्ट अगर आप मैप देखेंगे गूगल पे, अगर आप ध्यान से चेक करेंगे, आपको पता लगेगा कि एक्चुअली इंडिया और इंडोनेशिया मैरिटाइम नेबर्स हैं, if I can call it that. मैं कोई एग्जैक्ट वर्ड यहां पे यूज नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि they are maritime neighbours. अब यहां पे है China.
ठीक है साहब। और China की जो कोस्ट है यहां से शुरू होती है दोस्तों और यहां तक जाती है। ये पूरी China की कोस्ट है, लेकिन इसके अलावा China की और कोस्ट नहीं है। यानी कि समुद्री तट जो चीन का है ना, वो यहां से शुरू होता है साहब, ये नॉर्थ कोरिया के इधर जो उसका बॉर्डर है, यहां घूम के आता है, यहां घूम के आता है, यहां घूम के आता है और ये यहां पे खत्म हो जाता है। यहां से वियतनाम शुरू हो जाता है। वियतनाम के साथ ऑलरेडी China की लड़ाई हो चुकी है। 1979 में भयंकर लड़ाई हुई थी, China को जूते खाने पड़े थे, वियतनाम ने पटक पटक के China को मारा था। अब भारत यहां पे यानी कि नीचे Mauritius में Naval Base खोल रहा है, इसके पीछे भारत की क्या एम्स हैं, भारत ऐसा क्यों कर रहा है, यह आपको बताने के लिए आज मैंने ये वीडियो बनाया है। दोस्तों देखिए, ये हम पहले भी बता चुके हैं और इसी मैप पे आपको बता चुके हैं कि भारत जो China पहले फॉलो करता ना स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स कि हमने ये बेस बनाया, यहां पे फौज, यहां पे फौज, यहां पे फौज, हम भारत को घेर लेंगे, ठीक है ना, आपने सुना होगा ना स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स। China की बहुत पुरानी एक पॉलिसी है कि जैसे भारत है तो यहां पे म्यांमार में भी कुछ कर दिया इन्होंने, राइट। फिर उन्होंने बोला कि नहीं साहब, हम यहाँ पे बांग्लादेश में भी हम थोड़ा सा पैसा डाल देंगे, हम यहाँ पे नेपाल में भी पैसा डाल देंगे, और पाकिस्तान तो है ही बिकाऊ, तो उसका तो कोई दिक्कत नहीं हो, तो खुद लेट जाते हैं पाकिस्तानी। यहाँ पे फिर हमने यहाँ पे ग्वादर बना दिया है, और इस तरीके से भारत को धीरे धीरे घेरने की कोशिश करी। अब मालदीव में कर दिया है, श्रीलंका में हनुमान टोटा पोर्ट, ये सब ड्रामा China करता चला रहा। भारत ने बोला ठीक है बेटा, अगर तुम ये गेम खेल सकते हो तो ये गेम तुमसे बेहतर हम खेल सकते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों, बांग्लादेश में शेख हसीना है, शेख हसीना प्रो इंडियन है। आज की तारीख में श्रीलंका में जो सरकार है वो प्रो इंडियन है। म्यांमार का आज की तारीख में बेड़ा गर्क हो रखा है, क्योंकि म्यांमार की फौज तो भाग के भारत आ रही है, क्योंकि बाकी लोग रिबेल्स उनको मार रहे हैं, सुतैया हो रही है इनकी, तो वो वैसे ही भाग के आ रहे हैं। यहाँ पर मामला बड़ा खराब है। बाकी वियतनाम और लाओस और थाईलैंड, कंबोडिया, इन सब के साथ अपने रिलेशंस ठीक ठाक हैं। मलेशिया के साथ भी अच्छे हैं, इंडोनेशिया के साथ भी अच्छे हैं, और Phillipines को तो भारत ब्रह्मोस मिसाइल दे रहा है, समझ गए। तो स्टोरी ये है दोस्तों कि China, China की जो जिसको कहते हैं ना कि आ, आप ये लगा लीजिए China की जगलर when है। China की जगलर when क्या है, ये जो सी के रूट्स हैं ना, ये सारी की सारी China की जगलर when है। भारत ने करा क्या है दोस्तों, भारत ने बड़े स्मार्टली करा, ये बात पहले बता चुका हूं आपको, दोबारा बता रहा हूं आपको। जापान के साथ भारत ने डिफेंस एक्सरसाइजेस करना शुरू करी। भारत का प्रेजेंस साउथ कोरिया में बढ़ रहा है। इसके अलावा Phillipines को, जैसे मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, Phillipines को भारत दे रहा है ब्रह्मोस मिसाइल्स। वहां पे बारिशें चल रही हैं, एक आध महीने में बारिश खत्म हो जाएगी, ब्रह्मोस मिसाइल्स का इंस्टॉलेशन हो जाएगा, और एक बार इंस्टॉलेशन हो जाए फिर कोई फर्क नहीं पड़ता, बारिश हो ना हो, सूखा पड़े, it does not matter. इसके अलावा आप ये देखिए कि ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया जो है ये भी क्वाड का हिस्सा है, जापान भी क्वाड का हिस्सा है। फिर अगर आप धीरे धीरे इधर आइए, ये इंडोनेशिया है, राइट, जिसके अंदर भारत के, मैं आपको एक बात बताता हूं, भारत के ना जो कल्चरल टाइज हैं इंडोनेशिया के साथ बड़ी सॉलिड हैं। दुनिया का सबसे बड़ा मुसलमान मुल्क है इंडोनेशिया, सबसे बड़ा मुसलमान मुल्क, लेकिन आज की तारीख में भी जो इंडोनेशियन एयरलाइंस है उसका नाम गरुड़ है।
इंडोनेशियन एयरलाइंस का नाम गरुड़ है और इंडोनेशिया की करेंसी में कुछ नोट्स हैं खास जहां पे आपको गणेश जी की फोटो दिखेगी। इंडोनेशियंस कहते हैं हमने अपना धर्म बदला है, राइट, हमने अपना जो पूजा की पद्धति है वो हमने बदल दी है, लेकिन हमारे पुरखे भारतीय हैं। अब दोस्तों बात करते हैं थाईलैंड की। थाईलैंड में भी भारत के बहुत पुराने थाईलैंड के साथ हमारे संबंध हैं। दोस्तों शायद मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि Thailand, this is Thailand, Bangkok के थोड़ा दूर, बैंकॉक आज की तारीख की राजधानी है, उसके थोड़ा दूर एक पुरानी राजधानी थाईलैंड की हुआ करती थी और उसका नाम आपको पता है, आप गूगल पे जाइए चेक करिए। उस राजधानी का नाम था अयोध्या। हम लोग जैसे अयोध्या बोलते हैं, उन्होंने अयोध्या अपने राजधानी का नाम नहीं बोल पाते थे, तो जो हमारी है यहां पे उत्तर प्रदेश में है श्री अयोध्या, श्री अयोध्या से हजारों किलोमीटर दूर उन्होंने अपनी एक राजधानी बनाई जिसका नाम रखा अयोध्या। एक और चीज मैं आपको बताता हूं जो आपको बड़ी इंटरेस्टिंग, ये सारी की सारी चीजें मोदी जी इन चीजों को टैप कर रहे हैं, इन चीजों को टैप कर रहे हैं, क्योंकि ये टैप करना क्यों जरूरी है दोस्तों? हमारे जो पूर्वज थे ना, हम लोग अंग्रेजों की गुलामी या फिर उसके पहले मुगल आए या खिलजी फिलजी जो भी है, तो हम लोगों को यह बताया गया कि यही लोग बड़े चैंपियन थे। हमें एक्चुअली चोलास के बारे में नहीं बताया गया जैसा हमें बताना चाहिए था कि चोल साम्राज्य, ये पूरा चोल साम्राज्य एक जमाने में श्रीलंका से लेकर पूरी जगह ये फैले हुए थे चोल साम्राज्य। क्या आपको पता है? क्या आपको पता है यहां से महाराष्ट्र से उठ के छत्रपति शिवाजी का जो छत्रपति का जो साम्राज्य था या फिर बाद में जो मराठा साम्राज्य बना, आपको एक बात पता है, ये आपको बात नहीं पता होगी, ये मैं आज आपको बात बता रहा हूं कि जब अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था अठारह सौ सत्तावन, लोग सोचते हैं कि 1857 में अंग्रेजों ने जो पावर लिया वो मुगलों से लिया। नहीं, ये हिस्ट्री का बहुत बड़ा झूठ है कि अंग्रेजों ने जो पावर लिया वो मुगलों से लिया। नो, बहादुर शाह जफर तो अपने किले में रहता था, छोटे से किले में, उसकी चलती नहीं थी, दो कौड़ी की औकात नहीं थी बहादुर शाह जफर की, शायरी करता था, शराब पीता था, तीसरा उसका कोई काम नहीं था। तो भारत में जब ईस्ट इंडिया कंपनी थी या इवन उसके पहले, साम्राज्य किसका था? ये पूरा किसका था? वो थे छत्रपति शिवाजी महाराज के वंशज। ये पूरा का पूरा आप जाके मैप देखेंगे आपको पता लगेगा मराठा साम्राज्य इतना बड़ा था, मराठाओं ने तो खा के पचा लिया था मुगल साम्राज्य को, इन्होंने खत्म कर दिया था। बहादुर शाह जफर बेचारा गरीब, he had very little money, he had, उस था नहीं बेचारे के पास कुछ, और अठारह सौ सत्तावन वैसे ही निपट गया वो, ठीक है, रंगून जंगून भेज दिया था उसको। अब वापस मैं आपको आता हूं इधर, अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कोरिया की। और कोरिया में आपको पता है कोरिया में क्या कहते हैं लोग? कोरिया में ये लोग कहते हैं कि कई हजार साल पहले, ये कोरियंस मानते हैं, I was very surprise, मुझे नहीं पता था, लेकिन कोरियंस मानते हैं और कोरियंस कहते हैं कि बहुत साल पहले जो हमारा राजा था बहुत साल पहले, यानी कि हजारों साल पहले, कोरिया में एक राजा था और उसकी शादी हुई थी एक राजकुमारी से। और वो राजकुमारी कहां से आई थी? वो राजकुमारी आई थी श्री अयोध्या से। वो अपने आप को प्रभु श्री राम से डायरेक्टली जोड़ते हैं। ये भी आप जाके, आप कोरियन वेबसाइट में जाइएगा, don't go to Wikipedia, Wikipedia से नॉलेज ही बेड़ा गर्क है विकिपीडिया का। आप कोरियन वेबसाइट्स में जाके बोलिए वो अपना इतिहास कहां से लेते हैं। तो ये सब जो चीजें हैं ना, अब देखिए मैंने आपको ब्रीफ कल्चरल बैकग्राउंड बता दिया, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बता दिया। अब दोस्तों यहां से China की जो भी ट्रेड होगी, China को हर जगह बारूदी सुरंगें मिलेंगी, ठीक है। ये ताइवान है, बिल्कुल China की गर्दन में जैसे कि छुरी लगा रखी हो ऐसे, ये ताइवान है, यहां पे छोटा सा ताइवान, ये खड़ा हुआ है छोटा सा ताइवान, इतने बड़े China से आंखों में आंखें डाल के पंगा ले रहा है डायरेक्टली China से, ठीक है ना। ये जापान है, जापान अपनी ताकतें बढ़ा रहा है और जापान में एक बहुत स्ट्रांग एक कॉन्स्टिट्यूंसी है जो कहती है कि Japan should have nuclear weapons. एक बड़ी स्ट्रांग कॉन्स्टिट्यूंसी है दोस्तों। आपको पता है हिरोशिमा नागासाकी जापान में थे और जापान में एटमी हथियारों के लिए बड़ी घृणा टाइप की है, क्योंकि इन लोगों ने सफर करा है और हम लोगों में से किसी ने सफर नहीं करा, सफर जापान ने करा है। लेकिन आज की तारीख में वो जानते हैं कि China का थ्रेट ऐसा है, we must have nuclear weapons. और जापान का जो डिफेंस का बजट है वो कई गुना बढ़ चुका है। जापान बहुत ज्यादा पैसा फेंक रहा है डिफेंस में, लाओ ये लाओ वो लाओ, खरीदो नए हथियार, क्योंकि उनको पता है कि चीन के साथ युद्ध होगा। दोस्तों अगर आप इधर देखेंगे Phillipines, मैंने आपको जापान का बता दिया, मैंने आपको ताइवान का बता दिया, मैंने आपको Phillipines का बता दिया, नीचे ऑस्ट्रेलिया है बता दिया। यहां पे ये पूरा एरिया, यहां से China की ट्रेड जाती है। ऊपर से तो जा नहीं सकती ना ट्रेड यार, ऊपर से तो पूरा ये आपका आर्कटिक है, पूरा आर्कटिक ओशन, आर्कटिक सर्कल है, वहां से जा नहीं सकती, बिल्कुल नीचे से जा नहीं सकती, बहुत महंगा हो जाएगा, नीचे एंटार्क्टिका है पूरा बॉटम। Now ये ट्रेड यहां से जाना इनकी मजबूरी है China की, ठीक है। अगर यहां पे जाएंगे तो यहां पे इनको मिलता है इंडिया, हिमालय में भी इंडिया मिलता है और यहां पे समुद्र में भी इंडिया मिलता है, और इंडिया की भी बहुत जबरदस्त एक कोस्ट लाइन है। ऑलराइट, अब दोस्तों यहां पे मालदीव, China ने लगभग कब्जा कर रखा है मालदीव्स का। China के कब्जे से मालदीव्स को छुड़ाना है, राइट, और इसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा, एक दो साल के अंदर वो भी छूट जाएगा। यहां पे फिर जय हिंद के नारे लगेंगे मालदीव्स के अंदर, ठीक है। लेकिन तब तक भारत ने क्या करा है कि और जगह अपने बेसेस बना के भारत पहुंच गया। Mauritius और मेडागास्कर के भी जो हेड ऑफ स्टेट हैं उनके साथ भी मोदी जी की मीटिंग हो गई, राइट। अब China आएगा कहां से? यहां पे China आएगा, उसको जापान मिलेगा, यहां से आएगा उसको ताइवान मिलेगा, यहां से आएगा उसको Phillipines मिलेगा, यहां से आएगा घूम के उसको इंडिया मिलेगा, यहां से आएगा, यहां पे Indian Navy का बेस है आईएनएस जटायु, मैंने आपको बात बताई थी, राजनाथ सिंह जी ने जो इनॉग्रेट करा था। यहां से नीचे आएगा, यहां पे आपको इंडियन शिप्स दोबारा मिलेंगे। यानी कि पूरा ये एरिया एशिया का, ये पूरा अरेबियन सी वाला एरिया और ये पूरा कोस्ट ऑफ अफ्रीका का नीचे तक Indian Navy का प्रेजेंस हो जाएगा, काफी हद तक है।
दोस्तों ये बहुत जरूरी चीज है कल्चर को लेके, धर्म को लेके, डिफेंस को लेके, डिप्लोमेसी को लेके। चारों ओर से लोगों को इंपैक्ट किया जा रहा है आज की तारीख में। और ये जो Mauritius के साथ साइन हुआ है और जो हवाई पट्टी यहाँ पे इनॉग्रेट करी और Naval Base की जो यहाँ पे बात हुई है ना, आज से 40, 50, 60 साल तक आपको इसका दिखता रहेगा, ये फायदा देता रहेगा आपको। फायदा तो इमीडिएटली अगले साल से देगा ये, लेकिन ये और फायदा देता चला जाएगा, तब आपको पता लगेगा कि यार ये जो आज की तारीख में डॉक्टर जयशंकर और प्राइम मिनिस्टर मोदी डिप्लोमेसी कर रहे हैं ना, ये सिर्फ आज के लिए नहीं कर रहे। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ है इनके दिमाग में कि they can see 20, 30, 40, 50 years in the future. ये आगे को देख के डिप्लोमेसी कर रहे हैं कि यार एक बात बताओ, हम इस दुनिया में रहे न रहे, 2050 में क्या होगा, 2050 में क्या होगा, 2060 में क्या होगा, सोचो आज बैठ के। तो दोस्तों वही उदाहरण है कि अगर आप एक बीज डालते हैं ना, तो आप उस पेड़ का फायदा उठा पाए ना उठा पाए, लेकिन आपके बच्चे, आपके पोते पोती उस पेड़ का फल जरूर खाएंगे, उसकी छाया के नीचे वो लोग खेलेंगे, वो लोग आराम करेंगे। यही काम भारत कर रहा है दोस्तों। इसलिए मैंने सोचा कि मैं आपको थोड़ा सा शेयर करूं आपके साथ कि एक्चुअली Mauritius का you know इसमें इसका इंपॉर्टेंस क्या है, प्रधानमंत्री मोदी जी क्यों गए और Mauritius में क्यों एक अपनापन है और क्यों वहां पे भारत का जाना। भारत बहुत टाइम से Mauritius की मदद कर रहा है, Mauritius वाले लोग बहुत टाइम से भारत आ रहे हैं, लेकिन you know एक अलग लेवल, एक बड़ा अपनापन सा है when you go to Mauritius. एक बड़ा अपनापन सा जबान है, जो कल्चर है, जो कस्टम्स हैं, जो धर्म है, आपको बड़े पहचाने पहचाने से लगेंगे अगर आप Mauritius गए। और एक बहुत प्यारी, बड़ी ब्यूटीफुल कंट्री है और फर्स्ट वर्ल्ड का इंफ्रास्ट्रक्चर है वहां पे, बड़ी ज़बरदस्त जगह है Mauritius, आप ज़रूर जाइएगा। अब दोस्तों आते हैं सवाल और जवाब पे। यहाँ पे पहला सवाल है परिन सावला का। ये कह रहे हैं जय हिंद मेजर साहब, मैं परिन सावला हूं। परिन जी नमस्कार, जय हिंद। मेरा सवाल है कि चीन ने भारत पे उन्नीस सौ बासठ पे हमला करा और फिर Cuban missile crisis. Now India has the might and weapons, will China dare to impose a war or a skirmish? It's already suffered defeat after 1962. अच्छा ठीक है, मैं समझ गया। आप ये कह रहे हैं कि अब भारत बदल चुका है, क्या दोबारा China ऐसा कुछ करने की हिम्मत करेगा भारत के साथ? क्या भारत और China की जंग होगी? मैं आपको आज बता देता हूं, आप लिख के ले लीजिए, 110% होगी। 110% ये कोई नहीं रोक सकता। देखिए, एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती। ये लड़ाई सिर्फ इसकी नहीं है कि China भारत की जमीन हथियाना चाहता है, पास्ट में हथिया चुका है और भारत को वो जमीन वापस चाहिए, वो तो है ही, वो तो है ही, वो तो प्राइमरी चीज है, वो तो सबसे पहले है। लेकिन इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता दूं, एक जमाना था जब लोग अटैक करते थे और भारत अपने आप को डिफेंड करता था। ये भारत अलग है। अब भारत पता है इसके अलावा, जमीन के अलावा जो उसने हमारी मातृभूमि का एक बहुत बड़ा टुकड़ा अपने अंडर रख रखा है China ने जानबूझ के कब्जा करके उन्नीस सौ बासठ से, दोस्तों, मुझे लगता है लड़ाई वर्चस्व की है भारत और चीन के बीच में, क्योंकि इस पूरे इलाके का एक ही माई बाप होगा और भारत इस काम पे लग गया है। That's why I always say Chinese माल मत खरीदो, क्योंकि भारत और चीन की लड़ाई सिर्फ जमीन की लड़ाई नहीं है, सिर्फ सॉवरेनिटी की लड़ाई नहीं है, सिर्फ खुद मुख्तारी की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई वर्चस्व की है। This is why I say never buy Chinese stuff, because then you will be helping the Chinese. अब अगला सवाल है देवा नेवा जी का। ये कहते हैं कि इंडिया की ग्रोथ इंप्रेसिव है, पर जो कैलकुलेशन ऑफ जीडीपी है वो एवरेज आउट कर देता है disparities among the states. West Bengal हमारी ग्रोथ को पोटेंशियली ड्रैग डाउन कर रहा है और संदेश खली में जो चीजें हैं वो आपको सीरिया, अफगानिस्तान और पाकिस्तान की याद दिलाती हैं। हम लोग कैसे इसको टर्मोइल को और एस्केलेट करने से बचा सकते हैं? नहीं, मुझे देखिए, मैं एक आपको बात बताऊं कि दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि जब बंगाली बंगाल से निकलता है ना, वो नोबेल प्राइज भी जीतता है, वो फॉर्चून 500 कंपनीज का सीईओ भी बनता है। He, you know, he conquers the entire world. Army में कितने जनरल्स हैं, फॉर्मर चीफ्स हैं आर्म्ड फोर्सेस के, हर जगह। I mean, Bengalis का कंट्रीब्यूशन जबरदस्त है। Problem is the way Bengal is managed. There is no problem in Bengal. Bengal में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम वहां पे किस तरीके से बंगाल को रन करा गया है उसमें प्रॉब्लम है। Traditionally for the past 76 years there has been a governance issue in Bengal. It's not about the Bengali population, it is not about the Bengali. यार तुम्हारे half a dozen, you have I don't know how many Nobel Prize winners from Bengal यार, all Bengalis and all that. तो ये enough brain power, enough thinking power, enough intellectual capacity, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। अमृता आनंद, रिसेंटली हमारे डिफेंस मिनिस्टर यूके गए और India was invited to join Tempest six generation fighter aircraft programme. क्या आपको लगता है कि क्या भारत को ज्वाइन करना चाहिए? Six generation, fifth generation AMCA is taking too long to get the correct engine and critical technology, also China is expanding. देखिए ना, भारत ऐसा है कि भारत किसी को मना नहीं कर रहा। India is involved in all these programs and India will get involved. आप टेम्पेस्ट की बात खासतौर से कर रहे हैं, yes I feel India should get involved. AMCA देखिए, इसमें ना लेगेसी चीजें बड़ी सारी होती है हमारे साथ। अब एएमसीए में चाबी लगी है, पहले धीरे धीरे फाइल गई है शर्मा जी की टेबल पे, वहां पे फिर वर्मा जी की टेबल पे गई, फिर वहां से गुप्ता जी की टेबल, यही फाइलें घूमती रहती थी। अब आज लगी है चाबी, टाइम लगेगा, पर मैं आपको एक बात बताता हूं ना, it's always good to have your own systems. If you are part of a fighter programme, उसमें कई सारी चीजें हैं यार, उसमें डिप्लोमेटिक कई सारी चीजें हैं। It is always good to be independent. ठीक है, हम लोग पीछे छूटे हैं इसमें, इसमें कोई शर्म नहीं है एडमिट करने में, जो गलती है वो गलती है, हम लोग पहले पीछे छूटे हैं इसमें। Now we are making amendments and we are running at 120 kilometres per hour. ये मेरा मानना है। We should focus on आत्मनिर्भरता। बाकी ठीक है, अगर कहीं से टेक्नोलॉजी मिल रही है, there is no harm. After all Safran की टेक्नोलॉजी हमने ली है ना फ्रांस से, हम ले रहे हैं, हम जी इंजन के लिए ना technology, so not a problem, but we should continue doing efforts कि हम फिफ्थ जनरेशन भी बनाएं, सिक्स जनरेशन हम लोग खुद बनाएं, तेजी पकड़ेगा ये program, then we'll also be world beaters यार। ये जो जितनी कंपनियां बना रही है ना, खासतौर से यूएस वाले कहते हैं कि ये प्रोग्राम वो प्रोग्राम, मुझे मैं I sometime in the past I was looking about these this things, about these drones that America gives, no, world class drones and all. सब लोग पागल हैं, अमेरिकन ड्रोन्स हैं, रीपर हैं, ये वो प्रेडेटर ड्रोन्स हैं, वो तीस चालीस हज़ार फुट से एक मिसाइल मारता है, खिड़की के अंदर घुस जाती है मिसाइल, और ये सब मूवीज में भी देखा आप ड्रोन्स। उसका सीईओ भी इंडियन है, विवेक लाल है उसका नाम, ठीक है ना। So everywhere you have this Indian brain power यार, everywhere. So I think we should, if you are getting technology from abroad, very welcome. However, in the long run, what we need is our own system, own technology made in India by Indians. NCC cadet ये कहते हैं कि सर आपने कहा पीओके बिना मिलिट्री ऑपरेशन के मिल जाएगा, लेकिन जो एरिया पीओके का शक्सगाम वैली पाकिस्तान ने चाइना को दिया है, उसके क्या पीओके भारत से मिलने पर चाइना शक्सगाम वैली भारत को हैंडओवर करेगा या इसके लिए वॉरी ऑप्शन है? देखिए मैं आपको बताता हूं कि I am very convinced, क्योंकि मैं पढ़ता रहता हूं और मुझे पता है कि एटलीस्ट मुझे लगता है, मुझे पता है, I could be wrong, but मुझे I am not wrong, ठीक है, क्योंकि मुझे मैं पढ़ता हूं इसके बारे में, मैं रोज पढ़ता हूं। For me geopolitics is not कि यार एक खबर आई है, मैं उसको एज अ स्टूडेंट रोज पढ़ता हूं, तीन चार घंटे डेली। और मैं आपको बताता हूं कि चीन वाला एरिया भी आएगा, पीओके भी आएगा, शक्सगाम वैली जो आप बोल रहे हैं, जो पाकिस्तान ने चीन को, everything will come back to India one by one. It will take time. जो हम लोग सोच रहे हैं ना एक मिलिट्री ऑपरेशन होगा, यहाँ से 15 कोर जाएगी, यहाँ से 16 कोर जाएगी, वहाँ से 14 कोर जाएगी, यहाँ से एडिशनल मैन पावर जाएगा, यहाँ से 17 कोर अटैक कर रही है, पानागढ़ से चल रही है strike corps, that is a very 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 unlikely scenario, but India will get its land back, right. और इसके लिए इंडिया मेहनत कर रहा है। आज की तारीख में बहुत ज्यादा पैसा खर्च हो रहा है, बहुत ज्यादा मेहनत हो रही है। There are so many things, so many things which can not be discussed in public domain, I hope you understand, है ना। लेकिन इसमें कोई ऐसी बात नहीं कि आपको लगे कि भारत हमारी जमीन ले गया, वो पाकिस्तान ले गया, चाइना ले, यार अब क्या चलो छोड़, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। आज की तारीख में भी लोग हैं जो रात रात भर नहीं सो रहे, सिर्फ इस चीज़ की प्लानिंग में और इस चीज़ की एग्जीक्यूशन में कि कैसे ज़मीन वापस लाएं। There are very you know highly qualified and highly, जिसको कहते हैं ना कि इंटेलिजेंट पीपल, क्वालिफाइड पीपल, जो दिन रात यही काम कर रहे हैं। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगर वीडियो पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।